Hello friends, welcome to hemanshi's world. तो आज जो है ना सुबह सुबह मुझे कुछ हेल्दी खाने का मन कर गया, तो आज मैंने चने उबाल लिए थे। ये देखिए काले वाले जो चने हैं ना, इनको रात को ही भिगो लिया था और मीठा सोडा डाल के भिगोया था, तो बहुत अच्छे से गल गए हैं। सुबह तीन सीटी लगाई है और तीन सीटी में ही जो है ये देखिए अच्छे से गल गए हैं। तो ये देखिए इनको मैंने छान लिया है, पानी बिल्कुल अलग कर लिया है और अब इसको मैं डाल रही हूँ एक मिक्सी जार में। आज मैं बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी बनाऊंगी। तो इनको मैंने ना जो रुक रुक के चर्न कर लिया है, देखिए दरदरा सा पीस लिया है। इस तरीके से हमें जो है इसको दो से तीन बार अच्छे तरीके से पीसना होगा। इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ प्याज, एक बड़ा प्याज लिया है, दो से तीन हरी मिर्ची ली है, एक से डेढ़ इंच अदरक का लिया है और सात से आठ लहसुन की कलियाँ ली हैं। तो इनको भी जो है ना मैं मिक्सी जार में डाल दूँगी और इनको मिक्स कर लेंगे एक बार अच्छे तरीके से और उसके बाद इसको भी पीस लेंगे। तो फ्रेंड्स आपको आज की रेसिपी पसंद आए ना तो आप लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। इस तरीके से देखिए रोक रोक के पीसेंगे और इस तरीके का दरदरा टेक्सचर हो जाना चाहिए। अगर आपका नहीं पिस रहा है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा पानी ऐड मत कीजिएगा। तो ये सारे मिक्सचर को जो है मैं एक बाउल में निकाल लूँगी। अब मैं यहाँ पे गैस पे एक पैन चढ़ा रही हूँ और इसके अंदर मैं एक और प्रोटीन रिच इंग्रेडिएंट डालने वाली हूँ। ये मैं ले रही हूँ यहाँ पे बेसन। ये जो है बेसन मैंने एक कप के करीब लिया है और इसको जो है मीडियम आंच पे मैं सेक लूँगी। वैसे तो बेसन कच्चा भी डाल सकते हो आप इस रेसिपी में, लेकिन सेक के डालोगे तो इसका जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। कच्चा बेसन का जो टेस्ट होता है ना वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता किसी भी रेसिपी में, और भुने हुए बेसन का जो है ना वो स्वाद ही अलग हो जाता है, एकदम से उसका जो है ना खुशबू और टेक्सचर बिल्कुल चेंज हो जाता है। तो मैं इसको मीडियम आंच पे भून रही हूँ, कम से कम पाँच से सात मिनट मुझे लगेंगे इसको भूनने में। और ये देखिए हमारा बेसन भुन गया है। कलर चेंज नहीं करना है बिल्कुल भी, बस इसको आपको जो है लगातार चलाते रहना है और खुशबू आने तक मैंने इसको भून लिया है। अब मैं क्या करूँगी कि ये पूरा बेसन मैं एक साथ यूज़ नहीं करने वाली हूँ, तो मैं इसमें से नाप के आधा कप के करीब बेसन जो है वो इसमें डाल दूँगी हमारी रेसिपी में। तो चने में मैंने आधा कप के करीब भुना हुआ बेसन डाला है, एक से सवा चम्मच के करीब लाल मिर्ची का पाउडर डाल रही हूँ, एक चम्मच के करीब यहाँ पे मैंने भुना पिसा ज़ीरे का पाउडर डाला है। इसके बाद मैं यहाँ पे अमचूर ले रही हूँ, ये डेढ़ चम्मच के करीब मैंने अमचूर ले लिया है, इसमें अच्छा टेस्ट आएगा इसे खट्टा। और इसके बाद मैं इसके अंदर चाट मसाला ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच के करीब, और इसमें मैं नमक डाल रही हूँ। तो नमक मैंने ध्यान से डाला है क्योंकि इसके अंदर चाट मसाले में और छोले में भी ज़रा सा नमक है, तो ध्यान से डालिएगा। अब ये सारी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। बाकी का भुना हुआ बेसन साइड में ही मैंने रखा है, अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो हम एक्स्ट्रा बेसन इसमें डाल लेंगे।
तो एक बार इसको मिक्स करने के बाद मुझे नहीं लगता इसमें और ज़्यादा बेसन डालना पड़ेगा, क्योंकि ये बिल्कुल चिपचिपा नहीं है और काफ़ी अच्छा सॉफ्ट टेक्सचर वाला जो है हमारा डो बना है। अगर आपको ये अभी भी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा हो तो इसके अंदर आप एक्स्ट्रा बेसन ऐड कर सकते हो। अब मैं हाथों में तेल लगा लूँगी और एक अच्छी खासी क्वांटिटी ले लूँगी और इसकी जो है टिक्की बनाएंगे हम। तो आज जो है ना हम बना रहे हैं काले चने के बहुत ही टेस्टी प्रोटीन रिच कबाब। और ये जो है ना cutlet बोल सकते हो आप इनको या कबाब बोल सकते हो, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। नॉन वेजिटेरियन खाने वाले लोग जैसे गलौटी कबाब बनाते हैं ना, वैसा ही इसका टेक्सचर और टेस्ट आता है, लेकिन ये वेज है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इस तरीके से आप जो है बॉल के साइज़ का बनाइए, छोटा बड़ा अपने चॉइस के हिसाब से आप बना सकते हो। और इस तरीके के कबाब बना लीजिए। साइड्स को आप जो है अच्छे तरीके से जो है फ्लैट कर लीजिए और इस तरीके से आप कबाब बना के तैयार कर लीजिए। इनको आप जो है ऑलरेडी बना के, अगर गेस्ट के लिए बना रहे हैं तो ऑलरेडी बना के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आपके गेस्ट आएँ तो आप इनको जो है पैन फ्राई करके या फिर एयर फ्रायर में भी दे सकते हैं क्रिस्पी करके। आप डीप फ्राई भी कर सकते हो इसको, क्योंकि ये जो है ना इसके अंदर हमने बेसन डाला है और बहुत ही अच्छे से बाइंड हो जाता है। लेकिन ये देखिए, ये देखिए परी आ गई है और परी बोल रही थी क्या बना रहे हो मम्मा, तो मैंने उसके लिए एक छोटा मोटा कबाब भी बनाया है, बिल्कुल छोटू सा कबाब बनाया है उसके लिए। और यहाँ पे मैं जो है कबाब को डीप फ्राई नहीं करने वाली हूँ, मैं इनको पैन फ्राई करने वाली हूँ, क्योंकि हेल्दी चीज़ बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा ओवर ऑयल का इस्तेमाल नहीं कर सकते। वैसे आप इनको बेक भी कर सकते हो, मुझे तो इतनी जल्दी थी ना इनको खाने की, इसलिए मैंने सोचा बेक नहीं करते हैं, बेक करने में टाइम लगता है, फटाफट से इनको पैन फ्राई करके खाते हैं। तो आप किसी भी तरीके से खा सकते हो। आप इनके साथ हरी चटनी और जो है दही वाली जो चटनी आती है ना वो दे दीजिए और बहुत टेस्टी लगते हैं। और ये देखिए मीडियम आंच पे आप इनको जो है अच्छे तरीके से क्रिस्पी कलर आने तक, गोल्डन कलर आने तक फ्राई कीजिए एक तरफ से। और यहाँ देखिए मैंने प्याज के लच्छे काट लिए हैं, जल्दी मत कीजिएगा पलटने की बस। और यहाँ पे देखिए हरी चटनी भी मैंने बना के तैयार कर ली है। ये जो है ना दही वाली हरी चटनी है, बहुत टेस्टी बनती है। इसकी रेसिपी मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो एक बार अच्छे तरीके से एक तरफ से सेकने के बाद ही आप इसको पलटिए। और बड़े तरी बड़े स्पैचुला का मैं यूज़ कर रही हूँ, जिससे मुझे काफ़ी तकलीफ़ हो रही है पलटने में, तो मैंने सोचा कि मैं उसको चेंज ही कर देती हूँ, तो इसलिए अब मैंने चेंज करके ले लिया है चम्मच। चम्मच से बहुत ही आसानी से पलटे जा रहे थे मुझसे। और देखा आपने कलर कितना प्यारा आया है, इसके अंदर बहुत ही सुंदर कलर आया है, गोल्डन क्रिस्पी बिल्कुल कुरकुरा कलर आया है। ये देखिए मीडियम आंच पे आप सेकिए और बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी, बहुत पसंद आएगी। एकदम से पलट मत दीजिएगा, थोड़ा सा अच्छा सा कलर आने के बाद पलटिएगा तो बहुत टेस्टी बनेंगे। ये देखिए करीब से दिखा रही हूँ। इसके अंदर वेजिटेबल्स है ना, बिल्कुल मैंने एक पीस नहीं दी हैं, थोड़े थोड़े पीसेस हैं उसके। तो बहुत शानदार बनती है रेसिपी। अच्छे तरीके से 10 से 15 मिनट लगते हैं पूरी तरह सिकने में इनको। और ये देखिए दूसरी तरफ से भी सिक गए हैं, काफ़ी अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है इनका। तो चलिए अब इनको जो है हम सर्व कर लेते हैं। तो ये रेसिपी I hope आपको बहुत पसंद आई होगी। आज मैंने दोनों तरफ से आपको दिखा दिया, अच्छे तरीके से ये सिक गए हैं। कुछ एक पीसेस जो है ना वो नहीं सिके हैं अभी, तो ये सिक गए थे, उसके बाद मैंने इनको निकाल लिया है। आप इनको रीहीट भी कर सकते हो, जब भी आपके गेस्ट आए तो आप इनको गरम कर, बना के रख लीजिए और बाद में इनको तवे पे वापस से गरम करके भी दे सकते हैं। और इनको आप पंद्रह दिन के लिए डीप फ्रीज़ में स्टोर करके भी रख सकते हैं, मतलब फ्रीज़र में स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब भी इच्छा हो आप एक या दो पीस निकालिए और फ्राई करके इंजॉय कीजिए। तो इसको चटनी के साथ मैं सर्व कर रही हूँ। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे ऊपर और ये आपका बहुत ही टेस्टी kale chane Ke kabab तैयार हैं। ये जो है हेल्दी रेसिपी है और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। साथ में ऊपर सर्व करते हैं तो या तो आप चाट मसाला डाल दीजिए या फिर नींबू का रस छिड़क दीजिए, बहुत स्वादिष्ट लगते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट आता है। और अंदर से ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी हैं। गर्मा गर्म खाइएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। वाह, बहुत अच्छे लग रहे हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये रेसिपी एक मस्ट ट्राई रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करना। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा और लाइक करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट टेस्टी रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।